इसराइल की तरफ से 100% कन्फर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इसराइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सबक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुरू रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इसराइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दसगुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिड़ने वाला है यह हमला गजा सिटी के अलबस्मा IVF सेंटर यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संक्या में मानब भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दौरे कर रहे हैं ब्रिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इसराइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इसराइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंत्री से मुलाकात की है इसराइल के अंदर बिटेन की विदेश मंतरी डेविट केमरान और इसराइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद, बिटेन की विदेश मंतरी डेविड किमरोन ने इसाब कर दिया है कि इसराइल ने इरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है, इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेइन और घजापट्टी से भी भीशन युद अटल हो गया है एक तरफ बिटेन की विदेश मंतरी डेविट केमरान ये एलान कर रहे हैं कि युद अटल है इसराइल हमला करेगा बारा दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इसराइल का हमला होते ही फौरण इरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इसराइल को देहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेल अवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गडबंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की खुली सलक पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीक्रेट तरीके से एक बیरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है ज़ो अपकी पिछले साल इरान की सेना ने आयातुला, रोहिला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हालकि इरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुब तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है एरान के सेना दिवस में बाकाइदा एरान के राज़्टपती इबराहीम रईसी का एक बयान भी सामने आया और इस बयान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पैमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी एरान को पता है कि इसराइल समुद्र में बी कोई बड़ा एक्शन लेकर तुसे चौका सकता है इसलिए एरान ने अपने युद पोत को लाल सागर की तरफ भेज़ दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युद पोत जमरान फ्रिगेट अदन की खाड़ी में मौझूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर अबज़ा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नजर आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षामंत्री के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सयोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जॉडन खुलकर इसराइल के साथ ख़़ा नजर आ रहा है वेस्ट इशिया के बाके इसलामी देश असमंजस में नजर आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंत्रियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये गड़बंदन इसराइल के गड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नजर आता है क्योंकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुलकर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका, फ्रांस और बिटेन का पूरा साजो सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सयोगियों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कवज बना हुआ है लेबनान में एरान के सयोगी, हिस्बुल्ला के पास एरान के दुआरा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लेबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इस्राइल पर 6 मिसाइलें दागी गई लेकिन इस्राइल ने 6 की 6 मिसाइलें बेकार कर दी और उन्हें इसराइल की धर्ती पर गिढने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इसराइल बेखौफ होकर गजापट्टी में लगातार कोहरां मचा रहा है बीते 24 घंटे के अंदर इसराइल ने गजापट्टी में 24 ठिकानों पर हम्ले कियے और इन में 56 लोगों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्تीनियों को गजा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरह फिलिस्तीन हर साल कितना इस साल भी बीस 17 अपरेल को कैदे दिवस मना रहा है इस वक्त भी इजराइल की जेलों में साड़े नौ हजार फिलिस्तीनी राजनीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राज्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राज्ट का जंडा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई